आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, ये फिल्मों में हंसी मजाक वाले रोल करते हैं या फिर romantic रोल्स करते हैं, लेकिन रियल लाइफ में ये उससे थोड़े अलग हैं। कई बार ये लोगों से उलझते हुए भी नजर आए हैं। इन्होंने एक के बाद एक romantic और कॉमिक हीरो के किरदार किए, जिसके बाद इंडस्ट्री ने इन्हें टाइपकास्ट कर दिया और अब ये खुद कंफ्यूज हो गए हैं कि आगे ये किस दिशा में बढ़े, romantic हीरो के रूप में काम करें या comedy रोल्स ही अपनाएं। लोगों का करियर तब बनता है जब वो बिजी रहते हैं और वो मेहनत करते हैं, लेकिन इनका करियर बना Fukrey बनकर। आप समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, एक्टर Pulkit Samrat की। Pulkit Samrat की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब जिस Ekta Kapoor ने Pulkit Samrat को इंडस्ट्री में पहला चांस दिया, उसी एकता के साथ पुलकित का हुआ भयंकर झगड़ा। क्यों Pulkit Samrat अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाते और कैसे Salman Khan से है पुलकित का अलग भाईचारा। Pulkit Samrat दिल्ली से हैं। उनके पिता रियल एस्टेट बिजनेस में हैं। Pulkit Samrat ने दिल्ली के मानवस्थली स्कूल से पढ़ाई की और कुछ समय तक मॉन्फोर्ट सीनियर सेकेंडरी स्कूल में भी वो पढ़े। Pulkit Samrat को शुरुआत से ही अगर कुछ बनना था तो वो था सिर्फ और सिर्फ एक्टर। इसके अलावा उन्होंने किसी करियर के बारे में सोचा ही नहीं था। Pulkit Samrat शुरुआत से ही कल्चरल एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते थे, पार्टिसिपेट करते थे। इसके पीछे कारण है कि उनकी मॉम जो है वो खुद एक भरतनाट्यम डांसर रह चुकी है और मॉम Pulkit Samrat को अक्सर कल्चरल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करवाया करती थी। इनफैक्ट खुद Pulkit Samrat ने बताया है कि उनकी मॉम को डांस से इतना ऑब्सेशन था कि सेवेंथ स्टैंडर्ड तक Pulkit Samrat ने कथक डांस सीखा हुआ है और स्कूल हो या कॉलेज हो वो थिएटर से हमेशा जुड़े रहे हैं। इनफैक्ट अपने स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद Pulkit Samrat ने एक एडवर्टीजमेंट डिजाइनिंग स्कूल में कोर्स किया और इस कोर्स के विद इन फाइव मंथ्स Pulkit Samrat को एक एड की ऑफर आई। उन्हें मॉडलिंग करनी थी। Pulkit Samrat ने अपना पोर्टफोलियो एजेंसी को भेजा, जिसके बाद Pulkit Samrat को सेलेक्ट कर लिया गया और तब वो पहली बार आए दिल्ली से मुंबई। मुंबई आने के बाद Pulkit Samrat को इंडस्ट्री में एक्सपोजर मिला। हर दूसरा इंसान वही था जो मॉडलिंग या फिल्मों से जुड़ा हुआ था। Pulkit Samrat ने अपने आप को मुंबई फिल्म इंडस्ट्री से इतना ज़्यादा कनेक्ट कर लिया कि ईयर 2005 में वो फाइनली मुंबई ही शिफ्ट हो गए। इस दौरान उन्होंने ऑडिशंस देना शुरू किया, छोटे-मोटे कुछ किरदार मिलते थे। तभी Pulkit Samrat ने एक बहुत बड़े टीवी सीरियल के लिए ऑडिशन दिया और वो सेलेक्ट हो गए। ये टीवी सीरियल था क्योंकि सास भी कभी बहू थी और इसमें उन्होंने लक्ष्य विरानी का किरदार निभाया था। Pulkit Samrat तीन दिन में ही फेमस हो गए थे क्योंकि ऑलरेडी शो जो है टॉप का शो था और इस शो से जुड़ा हर एक सेलिब्रिटी स्टार था। यही कारण है कि चंद दिनों में ही Pulkit Samrat को टीवी पर अच्छी खासी पॉपुलैरिटी मिल गई। जिस वक्त Pulkit Samrat क्योंकि सास भी कभी बहू थी में काम कर रहे थे, तभी उन्हें कुछ और भी प्रोजेक्ट्स मिले और उन्होंने उन प्रोजेक्ट्स को हाँ कह दिया। और यही वो टाइम था जब Pulkit Samrat का Ekta Kapoor के साथ झगड़ा हो गया। पुलकित ने Ekta Kapoor को बिना बताए इन प्रोजेक्ट्स को साइन कर लिया, इन्फॉर्म भी नहीं किया और जबकि वो बालाजी के साथ कॉन्ट्रैक्ट में थे। Ekta Kapoor को पुलकित की यही बात ठीक नहीं लगी। बाद में कहा गया कि पुलकित ने Ekta Kapoor की कंपनी पर Case भी किया क्योंकि Ekta Kapoor की कंपनी की तरफ से पुलकित की पेमेंट भी रोकी गई थी। इसी दौरान Pulkit Samrat ने एक और शो किया, कहो ना यार है। इस शो में मौनी रॉय भी थी और कहा गया कि उस दौरान Pulkit Samrat ने मौनी रॉय को डेट भी किया था। यही वो टाइम था जब Pulkit Samrat अलग-अलग चैनल्स के लिए interview दे रहे थे और तब एक चैनल की तरफ से एक जर्नलिस्ट आई थी जिसको पुलकित के साथ शूट करना था कि आखिर Pulkit Samrat पूरा दिन कैसे गुजारते हैं। और पहली ये जो मुलाकात इस जर्नलिस्ट से थी, ये मुलाकात इतनी अच्छी रही कि इन दोनों ने डेट करना शुरू कर दिया और आगे चलकर दोनों ने शादी की। मैं बात कर रही हूँ श्वेता रोहिरा की, जो कि Salman Khan की राखी sister है और Pulkit Samrat की एक्स wife है। श्वेता रोहिरा से Pulkit Samrat की धीरे-धीरे दोस्ती बढ़ने लगी और यही वो टाइम था जब Pulkit Samrat टीवी छोड़कर अब फिल्मों में ट्राई करना चाहते थे। काफ़ी सारे एक्टर्स थे जो टीवी से फिल्मों में मूव कर रहे थे, इसीलिए Pulkit Samrat भी फिल्मों में ही काम करना चाहते थे। उन्हें सबसे पहला काम दिया कुमार मंगत ने फिल्म बिट्टू बॉस से। फिल्म का म्यूजिक Salman Khan ने प्रमोट किया था। इतना ही नहीं, Salman Khan से पुलकित की इतनी अच्छी दोस्ती हो गई थी कि इस फिल्म के लिए सलमान ने स्पेशल स्क्रीनिंग रखी और उसमें उन्होंने अपने इंडस्ट्री के दोस्त बोनी कपूर, साजिद नाडियाडवाला और सूरज बड़जात्या जैसी बड़ी पर्सनालिटीज़ को इनवाइट किया। Pulkit Samrat के लिए बहुत बड़ा मोमेंट था क्योंकि वो इंडस्ट्री में डेब्यू कर रहे थे और इतने बड़े लोग आकर उनकी फिल्म देख रहे थे। इतना ही नहीं, Pulkit Samrat को सलमान की कई पार्टीज में इनविटेशन मिलते थे और वहां पर Salman Khan Pulkit Samrat को सभी से इंट्रोड्यूस करवाते थे। बिट्टू बॉस के बाद 2013 में Pulkit Samrat नजर आए फिल्म Fukrey में और ये फिल्म सुपर हिट रही। इस फिल्म को आज भी पसंद किया जाता है, फिल्म के किरदारों के लिए, फिल्म की comedy के लिए, फिल्म की स्टोरी के लिए। 2014 में Pulkit Samrat Salman Khan के साथ नजर आए फिल्म जय हो में। इस फिल्म में उन्होंने एक पुलिस इंस्पेक्टर का रोल निभाया था और यही वो टाइम था जब Pulkit Samrat ने श्वेता रोहिरा के साथ शादी कर ली। गोवा की एक आलिशान होटल को बुक करवाया गया था और वहां पर पुलकित और श्वेता शादी के बंधन में बंध गए। अब पुलकित की लाइफ सेट थी, उन्हें सिर्फ अपने करियर पर ही फोकस करना था। शादी के बाद ओ तेरी और बैंगिस्तान जैसी फिल्में आई। हालांकि फिल्मों की ज़्यादा चर्चा नहीं रही और Pulkit Samrat कुछ एक जैसे रोल कर रहे थे, यानी कि romantic और comedy दोनों का मिक्सचर। तभी Pulkit Samrat ने कुछ और फिल्में की जिसमें से SANAM RE और JUNOONIYAT फिल्में शामिल है। इन दोनों ही फिल्मों में Pulkit Samrat की को एक्ट्रेस रही yami gautam और दोनों फिल्मों की शूटिंग के दौरान जाहिर सी बात है yami के साथ ही सबसे ज़्यादा उनका टाइम बीता, ज़्यादा रहना हुआ क्योंकि वही उनकी को एक्ट्रेस थी। और यही वो टाइम है जब Pulkit Samrat की पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम आने लगी। Pulkit Samrat की wife श्वेता रोहिरा yami gautam को पसंद नहीं करती थी और उन्हें yami और पुलकित के बीच कुछ लगता था कि दोनों का अफेयर है। इनफैक्ट 2015 में ये बात खुलकर तब सामने आ गई जब श्वेता रोहिरा ने Pulkit Samrat से तलाक की अर्जी दे दी और बाद में श्वेता ने मीडिया में interview देकर कहा कि कैसे Pulkit Samrat जो है अपनी को एक्ट्रेसेस के साथ बहुत ज़्यादा क्लोज हैं। और तो और उन्होंने ये कहा कि 2015 में मुझे मिसकैरेज हुआ था और उसके बाद से Pulkit Samrat ने yami gautam पर ज़्यादा ध्यान देना शुरू कर दिया और yami को श्वेता रोहिरा ने तब होम ब्रेकर भी कहा था। हालांकि पुलकित के साइड की स्टोरी अलग है। पुलकित का कहना है कि श्वेता रोहिरा एक इनसिक्योर लड़की है। जैसा yami के लिए श्वेता कह रही है वैसा श्वेता ने मेरी हर एक फ्रेंड के लिए कहा है। इनफैक्ट उन सब फ्रेंड्स को कॉल किया है और उनके पतियों को कॉल करके कहा है कि तुम्हारी wife का मेरे साथ अफेयर चल रहा है। इतना ही नहीं, पुलकित का कहना है कि श्वेता हमेशा उनके पेरेंट्स को डिसरिस्पेक्ट करती है। यही कारण है कि उनके पेरेंट्स ने दिल्ली से मुंबई विजिट करना ही बंद कर दिया। और जहां तक बात है मिसकैरेज की, तो उसके बारे में पुलकित ने बहुत ही चौंका देने वाला खुलासा किया। उन्होंने कहा कि मिसकैरेज की बात बहुत गलत है, मिसकैरेज हुआ था लेकिन 2015 में नहीं बल्कि 2012 में। अब सबसे बड़ी बात है कि तब तक तो श्वेता रोहिरा और Pulkit Samrat की शादी भी नहीं हुई थी। कुल मिलाकर पुलकित और श्वेता का ये जो डिवोर्स था बहुत अगली डिवोर्स था, बहुत मीडिया में बातें आई थी और यही वो टाइम था जब पुलकित को मीडिया रिपोर्ट से बहुत परेशानी होने लगी। इनफैक्ट कई बार तो उन्होंने मीडिया वालों को मारने की धमकी दे दी और एक बार तो एक मीडिया वाले का कॉलर भी पकड़ लिया। दो ऐसे इंसिडेंट सामने आए जब Pulkit Samrat, जो कि फिल्मों में comedy रोल करते हैं, हंसी मजाक करते हैं, लोगों को एंटरटेन करते हैं, वो पर्सनल लाइफ में लोगों को मारते नजर आए। हुआ यूं कि एक बार Pulkit Samrat को पापराजीज ने एयरपोर्ट पर कैप्चर किया था। Pulkit Samrat तो एयरपोर्ट पर थे ही, लेकिन उनके साथ में कहा जाता है कि तब yami gautam भी थी जो अलग रास्ते से अंदर गई। तब कहा जा रहा था कि पुलकित और yami दोनों हॉलिडे पर जा रहे हैं और ये वो टाइम था जब Pulkit Samrat का डिवोर्स फाइल हुआ ही था। यही कारण है कि एयरपोर्ट पर जब कुछ कैमरामैन ने पुलकित को कैप्चर किया तो पुलकित ने अपना सूटकेस लेकर उन पर मारने की उन्हें धमकी दे दी। इतना ही नहीं, बांद्रा के कोर्ट में जब Pulkit Samrat डिवोर्स के लिए गए थे तब वहां पर मीडिया के लोग थे और बाहर आते वक्त Pulkit Samrat से कुछ सवाल किए गए तो Pulkit Samrat बौखला गए और उन्होंने एक फोटोग्राफर के कॉलर तक पकड़ लिए और उसके साथ मारपीट भी की गई। और यही वो टाइम था जब कहा गया कि Pulkit Samrat को टेम्पर इश्यूज है, उनका गुस्सा उनसे नहीं संभलता है। जहां एक तरफ Pulkit Samrat के हाथ से उनकी ज़िंदगी जा रही थी, वो लड़की जिसे उन्होंने डेट किया, प्यार किया, शादी की, उससे उनका तलाक हो गया था। वहीं दूसरी तरफ yami gautam के साथ उनके रिश्ते भी खराब होने लगे थे। एक तो मीडिया में काफ़ी खबरें आ रही थी और दूसरी बात ये कि दोनों ही फिल्में जो उन्होंने yami के साथ की थी उनकी चर्चा रही, लेकिन उन फिल्मों का रिजल्ट और रिस्पॉन्स कुछ खास नहीं रहा। तो करियर जो है कहीं ना कहीं डाउनफॉल पर आ गया था तब। हालांकि Pulkit Samrat ने बाद में अपने करियर को संभाला। वो वीरे की वेडिंग और Fukrey Returns फिल्म में नजर आए, लेकिन अब कुछ नया नहीं कर रहे थे। वो वही रोल्स, सेम रोल्स में नजर आ रहे थे कि रोमांस भी कर रहे थे और comedy भी कर रहे थे। यानी कि पुलकित टाइपकास्ट हो गए थे और रिपीट मोड पर सेम रोल करते हुए जब एक्टर्स को देखा जाता है तो ऑडियंस भी बोर हो जाती है। यही कारण है कि Pulkit Samrat की फिल्में भी कुछ खास बिजनेस नहीं कर रही थी और तब उन्होंने डिसाइड किया कि वो कुछ सीरियस रोल्स और हट के और अलग रोल्स करेंगे। यही कारण है कि तब कई सारे प्रोजेक्ट्स उन्होंने ठुकराए भी, क्योंकि वो अब अलग रोल्स ही करना चाहते थे। इस साल Pulkit Samrat एक अलग तरह की फिल्म में नजर आने वाले हैं। हाथी मेरे साथी इस फिल्म का नाम है। फिल्म का ट्रेलर भी आ चुका है, लेकिन कोविड के कारण फिल्म की रिलीज को रोक दिया गया है। मेकर्स फिल्म को थिएटर में ही रिलीज करना चाहते हैं। Pulkit Samrat अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं। वहीं श्वेता रोहिरा भी लाइफ में मूव ऑन हो चुकी है। जहां तक बात है yami gautam की, तो yami gautam ने शादी कर ली आदित्य धर के साथ। वहीं पुलकित अब kriti kharbanda को डेट कर रहे हैं। और अब बात करें अगर सलमान के साथ भाईचारे की, तो श्वेता रोहिरा के साथ डिवोर्स होने के बावजूद Pulkit Samrat का सलमान से रिश्ता वैसा का वैसा है। वो सलमान के साथ नजर आते हैं। इतना ही नहीं, आने वाले टाइम में पुलकित सलमान की बेस्ट और क्लोजेस्ट फ्रेंड कटरीना कैफ की बहन इजाबेल के साथ नजर आने वाले हैं सुस्वागतम खुशामदीद में। और खुद Salman Khan ने इस फिल्म की अनाउंसमेंट की थी, जिससे ये साफ दिखता है कि भले ही श्वेता रोहिरा, जिनके कारण Pulkit Samrat का सलमान से कांटेक्ट हुआ था, श्वेता से आज रिश्ता नहीं है, लेकिन सलमान से रिश्ता बना हुआ है। और बना क्यों नहीं रहेगा, Pulkit Samrat सलमान को बहुत सपोर्ट करते हैं। जब दुनिया सलमान को स्लैम कर रही होती है तब भी Pulkit Samrat सलमान को सपोर्ट करते नजर आए। सलमान ने सुल्तान के टाइम पर रेप्ड वुमेन वाला जो कमेंट दिया था, तब सब लोगों ने Salman Khan के खिलाफ बोला था, उन्हें स्लैम किया था, लेकिन Pulkit Samrat ने सलमान की सपोर्ट की थी और कहा था कि सलमान समझदार है। नो डाउट Pulkit Samrat ने एज अ आउटसाइडर इंडस्ट्री में अपनी जगह बनाई, लेकिन इस वक्त वो एक कंफ्यूजन वाले स्टेट में आ गए हैं कि वो अपनी किस इमेज को आगे कैरी फॉरवर्ड करे, या तो romantic हीरो बनकर आगे बढ़े या फिर वो comedy रोल्स करे। जहां तक बात है सीरियस रोल्स की, तो एक बार जो एक्टर comedy कर चुका होता है और अपनी छाप छोड़ देता है, उसको आगे चलकर लोग सीरियस रोल में एक्सेप्ट कम केसेस में ही करते हैं। मतलब आपको क्या लगता है, क्या Pulkit Samrat को आगे चलकर भी romantic कॉमिक रोल्स ही करने चाहिए या सीरियस रोल्स वो कर सकते हैं? Pulkit Samrat का किस फिल्म में कौन सा काम आपको अच्छा लगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.